स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का क्या उपाय है। ज्योतिष शास्त्र में सुख, समृद्धि, संपन्नता और धन लाभ के लिए कई तरह के उपायों के बारे में विस्तार से बताया गया है। हिंदू धर्म में मां लक्ष्मी को धन की देवी माना गया है और ऐसी मान्यता है कि अगर मां लक्ष्मी किसी पर प्रसन्न हो गई तो उसका घर धन दौलत और ऐशो आराम से भर देती हैं। ऐसे में धन की देवी मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं। शास्त्रों में मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के टोटके और उपाय बताए गए हैं, जिसको करने से मां लक्ष्मी की कृपा ज़रूर मिलती है। जैसे कि आपको पता है कि मां लक्ष्मी वहीं पर वास करती हैं जहां पर साफ सफाई होती है। मां लक्ष्मी को झाड़ू बहुत ही प्रिय है। ऐसे में मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए झाड़ू से संबंधित कुछ उपाय किया जाए तो घर हमेशा धन और सुख समृद्धि से भरा रहेगा। आइए जानते हैं धन दौलत और सुख समृद्धि के लिए झाड़ू के कुछ उपाय। पहला उपाय है, शास्त्रों के अनुसार सूर्यास्त के बाद कभी भी घर पर झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। रोजाना साफ सफाई के लिए सूर्योदय होने के बाद का समय ही शुभ माना गया है। दरअसल सूर्यास्त के बाद मां लक्ष्मी घरों में वास करती है। ऐसे में सूर्यास्त के समय झाड़ू लगाने से मां लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं और उस घर से रूठ जाती हैं। इस कारण से भूल कर भी सूर्यास्त के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। दूसरा उपाय है, आप सभी इस बात का ध्यान ज़रूर रखें, जब भी घर का कोई सदस्य किसी खास काम के लिए घर से निकलता है तो उसके फौरन बाद कभी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। इससे कार्यों में तरह-तरह की बाधाएं आती हैं और कार्य सफल नहीं होते हैं। उपाय तीसरा, अपने घर को आर्थिक परेशानियों से बचाने के लिए मां लक्ष्मी का सदैव आशीर्वाद पाने के लिए झाड़ू को घर के ऐसे हिस्से में रखना चाहिए जहां पर किसी की नज़र आसानी से ना पड़े। इसके अलावा कभी भी झाड़ू को पैर से ना छुएं और तुलसी के पौधे के पास ना रखें, इससे मां लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। चौथा उपाय है, शास्त्रों के अनुसार झाड़ू देवी लक्ष्मी की प्रिय चीज़ों में से एक मानी जाती है, क्योंकि झाड़ू की मदद से घर की गंदगी साफ होती है और मां लक्ष्मी को साफ सफाई बहुत ही पसंद होती है। ऐसे में जब भी भूलवश झाड़ू के ऊपर पैर लग जाए तो दोनों हाथ जोड़कर माफ़ी मांग लेनी चाहिए। झाड़ू को कभी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए। अगला उपाय है, जब भी घर पर नई झाड़ू लाएं तो इसका प्रयोग शनिवार के दिन करना शुभ होता है और इसे घर के पश्चिम दिशा में ही रखें। धन्यवाद।